पूर्वी दिल्ली नगर निगम के शहादरत दक्षिनी जोन की बैठक में आमादमी पार्टी के पार्षदों ने भाजपा पर भरष्टाचारी होने का आरोप लगाते वे जब कर हंगामा किया इस दोरान पार्षदों ने जोन चेर्मेन के सामने सिवल डिफेंस के साथ धक्का मुक्की की और कागस फाड़ कर हावा में उड़ाए वहीं दूसरी तरफ बैठक में भाजपा पार्षद ने भी केजरी वाल चोर है के नारे जोर जोर से लगाए तो आम आदमी पार्टी की पार्षद गीता रावत तो मेज के ऊपर चड़कर ही बैठ गई आपको बता दें कि बीते दिन पूर्वी दिल्ली नगर निगम में हुई स्टैंडिंग कमिटी की बैठक में मीडिया कर्मियों को नाकुसने का मुद्दा बनाते हुए आप पार्षदों ने कहा कि निगम की बैठक में कुछ नहीं बलकि सब कुछ काला ही रहा होगा जिस वजा से बंडा फोड होने के डर से मीडिया कर्मियों को बैठक में नहीं आने दिया दिल्ली से समवाद दाता लोकेश कुमार की रिपोर्ट